Hello friends, income tax के केसेस की सीरीज में आज जो केस हम लोग डिस्कस करेंगे उस केस का नाम है Garwal Logistic Limited versus Commissioner of Income Tax and others. ये केस 453 ITR पेज नंबर 524 पर रिपोर्ट हुआ। मैटर Delhi high court ने डिसाइड किया और इस केस का जजमेंट 11 नवंबर 2020 को आया। इस केस के अंदर असेसी ने Delhi high court के अंदर एक Writ फाइल करी। केस के फैक्ट्स बहुत इंटरेस्टिंग हैं। इस केस के अंदर असेसी ने एक कंपनी के bank account के अंदर पेमेंट करी, जिस कंपनी का bank account income tax department के द्वारा लियन क्रिएट किया हुआ था और वो bank account अटैच्ड था। जब कंपनी ने ये पेमेंट करी दूसरी कंपनी के bank account के अंदर, तो असेसी का ये कहना था कि असेसी ने ये पेमेंट जो की है ये पेमेंट गलती से कर दी है, असेसी को ये पेमेंट किसी और को करनी थी, लेकिन असेसी ने ये पेमेंट उस कंपनी को कर दी जिस कंपनी का bank account ऑलरेडी अटैच्ड था। असेसी ने जिस बैंक के अंदर पेमेंट की थी उस बैंक को यह लेटर लिखा कि ये पेमेंट मैंने गलती से कर दी है, हमारा accountant चेंज हुआ था और इसलिए ये पेमेंट हमको वापसी की जाए। Banker ने असेसी को इन्फॉर्म किया कि ये bank account ऑलरेडी Department के द्वारा अटैच्ड है और इसके ऊपर लियन क्रिएट है, इसलिए हम ये पैसा आपको वापसी नहीं दे सकते क्योंकि इसके ऊपर Income Tax Department ने लियन क्रिएट किया हुआ है। इसके बाद असेसी Delhi high court में Writ के अंदर गया और असेसी का यह कहना था कि असेसी किसी और कंपनी को पेमेंट करने की इंटेंशन थी, लेकिन गलती से असेसी ने इस कंपनी को पेमेंट कर दी जिसको असेसी पेमेंट नहीं करना चाहता था। असेसी का कहना था कि असेसी को जो पेमेंट करनी है वो असेसी ने किसी और कंपनी से कोई एग्रीमेंट किया था इन्वेस्टमेंट करने के लिए, उसके अंदर पेमेंट करना चाहता था, लेकिन ये पेमेंट accountant की गलती से हो गई। जब ये मैटर Delhi high court के पास था तो Department ने अपने बचाव के अंदर ये कहा कि जिस कंपनी के bank account के अंदर पेमेंट की गई है वो कंपनी एक intermediary एंट्री ऑपरेटर कंपनी है जिसके ऊपर ऑलरेडी डिमांड क्रिएट की गई है और इसीलिए ये फैक्ट जो है वो एक डाउट क्रिएट करता है कि जो असेसी का पॉइंट है कि उसने गलती से पेमेंट कर दी है, उस बात को पूरी तरीके से सब्सटेंशिएट नहीं करता। Delhi high court ने भी ये कहा कि जो असेसी है वो खाली एक बाल्ड क्लेम, एक खाली एक क्लेम ये सबमिट कर रहा है कि असेसी से असेसी से ये पेमेंट गलती से हुई है, लेकिन असेसी कोई भी चीज एविडेंस पर ऐसी नहीं ला पाया है जिससे ये प्रतीत होता हो कि असेसी से असेसी से ये मिस्टेक बोनाफाइडली हुई है। और दूसरा इस केस में Delhi high court का ये कहना था कि जब असेसी की असेसी ने ये पेमेंट कर दी है तो ये एक डिस्प्यूटेड क्वेश्चन ऑफ फैक्ट है कि क्या असेसी को एक्चुअल में ये पेमेंट करनी थी या असेसी किसी और को पेमेंट करना इंटेंड करता था और असेसी ने गलती से यहां पेमेंट कर दी है। तो ऐसी परिस्थिति के अंदर जहां पे जो फैक्ट्स होते हैं वो डाउट के अंदर होते हैं, तो वहां पे Writ कोर्ट का रोल नहीं होता। और ऐसी परिस्थिति के अंदर असेसी को जो दूसरे अल्टरनेटिव असेसी के पास अवेलेबल हैं, असेसी या तो किसी और फॉर्म के अंदर जाए और वहां पे अपना क्लेम करे या किसी और दूसरी सिविल कोर्ट में जाए जहां पे अपना क्लेम करे, लेकिन Writ कोर्ट के अंदर इस Writ एप्लीकेशन को एंटरटेन नहीं किया जा सकता। फ्रेंड्स, ये जेन्युइन मिस्टेक भी किसी असेसी के द्वारा हो सकती है, लेकिन इस केस के फैक्ट्स देख करके यदि इस केस के अंदर कुछ असेसी ऐसा प्रूव कर पाता कि असेसी ऑनलाइन पेमेंट कर रहा है, सपोज करो वो किसी कंपनी ए को पेमेंट करना चाहता है और उसके बेनिफिशियरी में ए भी एडिड है और ए वन भी एडिड है और वो ए की जगह ए वन को उसने गलती से पेमेंट कर दी है, तो ऐसी परिस्थिति के अंदर फिर भी ये कहा जा सकता है कि एक बोनाफाइड मिस्टेक थी। लेकिन खाली एक स्टोरी नरेट करने से असेसी जो है वो Delhi high court को इस बात के लिए कन्विंस नहीं कर पाया कि एक बोनाफाइड मिस्टेक थी, इसलिए Delhi high court ने असेसी की Writ को अलाउ नहीं किया। दूसरा, इस केस के अंदर जिस कंपनी को पेमेंट की गई थी उस वो कंपनी जो है वो एक एंट्री ऑपरेटर कंपनी थी, इसलिए भी डाउट क्रिएट करता था और इसलिए Delhi high court ने असेसी की Writ को अलाउ नहीं किया। फ्रेंड्स, वीडियो के अंत में एक बार फिर मैं केस का नाम रिपीट कर रहा हूं। केस का नाम है Garwal logistic limited versus commissioner of income tax and others और ये केस 453 ITR पेज नंबर 524 पर रिपोर्ट हुआ। मैटर Delhi high court ने डिसाइड किया और इस केस का जजमेंट 11 नवंबर 2020 को आया। Thank you friends.